पिछले वीडियो में मैंने आपको LRC से रिलेटेड जो भी क्वेरी थी उसको क्लियर किया था, जैसे कि एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट नहीं है तो क्या करें, एडमिट कार्ड नहीं है, रैंक कार्ड में आपका कब तक कहाँ तक फाइनल होगा, सेकेंड लिस्ट भी निकलेगा, तो ये सभी से रिलेटेड मैंने आपको पिछले वीडियो में क्लियर किया था। उस वीडियो को अगर आप नहीं देखें तो आप इसको देख सकते हैं, चैनल पर अपलोड है। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके पास यहां पर कैरेक्टर सर्टिफिकेट से आपको ले जाना होगा कि नहीं ले जाना होगा, मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट आपको ले जाना होगा कि नहीं ले जाना होगा, और भी सारे जो भी आपके कमेंट्स आए थे इस वीडियो में सभी को मैं आपको पिक करूँगा और वीडियो के लास्ट में मैं आपको सभी का रिप्लाई करूँगा। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो जरूर से एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन करना मत भूलिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत सारे लेटेस्ट अपडेट पीडीएफ जो भी आती रहती है मैं यहाँ पर पोस्ट कर देता हूँ, जिसको कि आप कभी भी कहीं भी सर्च करके इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। और अगर अभी तक आप लोग हमारे व्हाट्सअप चैनल या व्हाट्सअप ग्रुप में ज्वाइन नहीं किए हो तो यहाँ पर भी आप ज्वाइन हो सकते हैं। इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या आपको अबाउट सेक्शन में या डिस्क्रिप्शन में हमारा व्हाट्सअप नंबर दिया होगा, उस पर आप मैसेज कर सकते हो ग्रुप में ऐड कर देने के लिए, तो आपको ऐड कर दिया जाएगा। सबसे पहले चलते हैं, आपको ये फाइल्स वाले सेक्शन में ये आपको पीडीएफ मिल गया होगा, bihar LRC ऑल पोस्ट का जो कट ऑफ है और डॉक्यूमेंट का जो लिस्ट है, ये पीडीएफ आपको यहाँ पर है, आप इसको देख करके ओपन कर सकते हैं। और इसमें जो भी लिस्ट दिए गए हैं तो इसके बारे में तो मैंने आपको पहले ही बता दिया था, हालांकि फिर से एक बार आपको रिवाइज़ कर देता हूँ कि इसमें आपको क्या-क्या ले जाने होंगे। तो यहाँ पर नीचे से ही शुरू करते हैं, जिसमें कि सबसे लास्ट में आप देख सकते हैं वेरिफिकेशन स्लिप का आपको दो कॉपीज़ आपको लेकर के जाना है। तो आप वेरिफिकेशन स्लिप जो है उसको डाउनलोड कर लीजिएगा और आप दो कॉपी लेकर के जाइएगा, तीन कॉपी आप निकाल लीजिएगा। इन केस अगर आप भरते टाइम कोई मिस्टेक हो जाती है तो एक कॉपी आपके पास रहेगा, तो आप उसका तीन कॉपी निकाल लीजिएगा और वहाँ पर लेकर के जाइएगा। और बायोमेट्रिक फॉर्म जो है इसका वन कॉपी आपको लेकर के जाना है। तो ये जो है इसका बायोमेट्रिक फॉर्म है, चेक स्लिप, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इसमें टोटल चार पेज है, तो चार पेज में आपको एक पेज जो है सबसे लास्ट में जो आपका फोर्थ पेज है वो है बायोमेट्रिक आइडेंटिफिकेशन रिपोर्ट। तो ये ओनली वन कॉपी बोला गया है लाने के लिए, जो कि आपको यहाँ पर फिल करके सिग्नेचर और करके आप ही को दे दिया जाएगा। ये आपको काउंसलिंग का रिसिप्ट होगा, आपको यहाँ पर दे दिया जाएगा। और जो बाकी का तीन पेज है ये आपको वहाँ पर वेरिफिकेशन के तौर पर रखा जाएगा वहाँ पर। तो ये दो कॉपी आपको वहाँ पर लिखा गया है और एक कॉपी आपको बायोमेट्रिक फॉर्म। तो आप लोग एक कॉपी एक्स्ट्रा करके निकाल लीजिएगा ताकि अगर कोई दिक्कत हो तो आपके पास रहेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको दिया गया कि downloaded print of application form जो आप फिल किए थे उसका प्रिंट आउट। तो जिनके पास भी अगर आप अपना प्रिंट आउट सेव करके रखे हो तो अच्छी बात है, अगर आप प्रिंट आउट अपना सेव करके नहीं रखे हो तो उस केस में इसका लिंक आता है, जो कि काउंसलिंग से आपको जस्ट पहले इसका लिंक अपडेट कर देगा इसके वेबसाइट पर, जहां पर क्लिक करके अपना आईडी पासवर्ड डाल करके अपना आप एप्लीकेशन फॉर्म प्रिंट कर पाओगे। तो निश्चिंत रहिए, कोई भी इसके तरफ से काउंसलिंग की जाती है बीसीसी बोर्ड की तरफ से, तो सभी काउंसलिंग को करने से पहले इसका एप्लीकेशन फॉर्म प्रिंट करने का लिंक देता है, जो कि आप इसके वेबसाइट पर अलग-अलग वैकेंसी का चेक कर सकते हैं। सभी में ये एप्लीकेशन फॉर्म प्रिंट करने का ऑप्शन देते हैं, तो इसमें भी देगा, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद यहाँ पर बोला गया है कि यहाँ पर any other certificate apart from the above as per requirements Of the prospectus of revenue and lands reforms department DLRS for online computer based test CBT 2023। तो इसमें जो भी लिस्ट दिए गए हैं इनके अलावे प्रोस्पेक्टस में अगर कोई डॉक्यूमेंट्स मेंशन है तो आपको लेकर के जाना है। तो पहले इसमें देख लेते हैं, उसके बाद प्रोस्पेक्टस में भी चलेंगे कि कौन कौन सी डॉक्यूमेंट्स आपको वहाँ पर मेंशन है। अगर आप फ्रीडम फाइटर में आते हैं तो आप अपना सर्टिफिकेट लेकर के जाइएगा, नहीं आते हैं तो कोई ज़रूरत नहीं है ले जाने की। अगर आप एक्सपीरियंस जो भी पोस्ट में एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड था तो उस पोस्ट में आपको एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लेकर के जाना है। अगर आपके पोस्ट में एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं था तो आपको लेकर के जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो ऊपर के पोस्ट थे डिप्लोमा और बीटेक वालों के लिए दो पोस्ट में आपको एक्सपीरियंस मांगा गया था। जो बिरासी सौ चवालीस पोस्ट है विशेष सर्वेक्षण अमीन का, इसमें कोई भी एक्सपीरियंस नहीं चाहिए। और जो क्लर्क का पोस्ट है इसमें भी कोई एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद यहाँ पर मेंशन है कि original marksheet and original passing certificate of minimum educational qualification as mention in para one of prospectus of revenue and lands reforms department. तो प्रोस्पेक्टस में जो भी पोस्ट के लिए जो मिनिमम क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है उसका सर्टिफिकेट आपको लेकर के जाना है, जो कि यहाँ पर मेंशन है। जैसे कि ये पोस्ट है विशेष सर्वेक्षण सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी को, तो इसमें जो यहाँ पर सिविल इंजीनियरिंग में स्नातक मांगा गया, यानी कि बी बी टेक में सिविल इंजीनियरिंग, तो यहाँ तो यहाँ पर आपको अपना बी टेक का जो सर्टिफिकेट है जो आप सिविल इंजीनियरिंग में किए होंगे ये आपको लेकर के जाना होगा। और दो वर्ष का जो यहाँ पर आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट ये लेकर के आपको जाना होगा। उसके बाद ये जो पोस्ट है विशेष सर्वेक्षण कानूनगो का, इसमें अगर आप डिप्लोमा किया है सिविल से तो आपको ये लेकर के जाना है और दो साल का यहाँ पर एक्सपीरियंस आपको लेकर के जाना है। इसमें अगर आप लोग कोई ऐसे कैंडिडेट होंगे जो बीटेक क्वालिफिकेशन दिखाएंगे तो उनको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर जो विशेष सर्वेक्षण अमीन का पोस्ट है इसमें ओनली डिप्लोमा सिविल मांगा गया है, इसमें कोई भी एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है, तो आपको डिप्लोमा सिविल का ही सर्टिफिकेट लेकर के जाना है। अगर आप लोग बीटेक कर लिए होंगे तो अगर आप बीटेक का सर्टिफिकेट लेकर के जाओगे, डिप्लोमा का नहीं लेकर के जाओगे तो भी आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अगर आप लोग डिप्लोमा किए हैं उसके बाद बी बीटेक किए हैं तो अपने बी बीटेक के डिग्री को घर पे रखिए और जो डिप्लोमा का डिग्री है सर्टिफिकेट है उसको लेकर के जाइए, इसके बेसिक पर ही आपको वहाँ पर जॉब मिलेगी। लेकिन कोई ऐसे कैंडिडेट होंगे जो डिप्लोमा नहीं करके ओनली बी बीटेक करके इसमें फॉर्म फिल किए होंगे, एग्जाम्स दिए होंगे और वो लोग अगर जाएंगे सर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में तो उनको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। उसके बाद फाइनल जो मेरिट लिस्ट होगा उनमें उनका नाम नहीं होगा। उसके बाद यहाँ पर जो कलर का पोस्ट था इसमें आपका ग्रेजुएशन का डिग्री मांगा गया था, तो ग्रेजुएशन का डिग्री आपको लेकर के जाना है। तो यही मिनिमम क्राइटेरिया जो क्वालिफिकेशन है ये वहाँ पर बोला गया है। तो जो भी सर्टिफिकेट था उनका आपको ओरिजिनल मार्कशीट और ओरिजिनल पासिंग सर्टिफिकेट आपको लेकर के जाना है। बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट थे जो कमेंट कर रहे थे कि अभी तक कॉलेज से जो ओरिजिनल पासिंग सर्टिफिकेट है नहीं मिला है, तो उस केस में आपके पास अगर प्रोविजनल सर्टिफिकेट है तो आप उसको लेकर के जाइए। अगर पॉसिबल होता है तो आप अपने कॉलेज से कॉन्टैक्ट कीजिए, अगर हो पाता है तो अपने कॉलेज से आप ले आइए अपना जो भी ओरिजिनल पासिंग सर्टिफिकेट है। अगर पॉसिबल नहीं है तो उस केस में आप प्रोविजनल सर्टिफिकेट लेकर के जाइए। हो सकता है तो आप अपना एक एप्लीकेशन लिख करके रखिएगा कि अभी तक हमको कॉलेज से नहीं मिला है, अगर मांगेगा तो आप एप्लीकेशन उसको सबमिट कर दीजिएगा, अगर नहीं मांगेगा तो कोई दिक्कत नहीं, अगर प्रोविजनल सर्टिफिकेट से काम हो जाता है तो आप उसको वहाँ पर दे दीजिए। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिनका एडमिट कार्ड नहीं मिल रहा है, जो आप एग्जाम्स देने गए थे तो वहाँ पर आपको जो एडमिट कार्ड दिया गया था उसमें वहाँ पर साइन किया गया था और मुहर भी लगाया गया था, तो अगर वो आपके पास नहीं है, वही इसमें लिखा गया है कि ओरिजिनल एडमिट कार्ड आपको लेकर के जाना है। लेकिन अगर आपके पास है तो अच्छी बात है, आप उसको लेकर के जाइए। अगर वो आपके पास नहीं है तो आपके पास अगर पीडीएफ भी होगा तो आप उसको निकाल करके लेकर के जाइए। अगर आपके पास पीडीएफ भी नहीं है और कुछ भी नहीं है तो उस केस में आप अपना एक एप्लीकेशन लिख लीजिए कि मेरा खो गया है, और वो एप्लीकेशन आप अपने पास रखिएगा। अगर आपसे मांगा जाएगा तो आप एप्ली-, अपना एप्लीकेशन उसको दीजिएगा, अगर नहीं मांगा जाएगा तो आप इस ये कोई आप बात करते हैं कि अगर आप मान के चलिए आपके पास एडमिट कार्ड नहीं है तो उस केस में क्या रिजेक्ट कर देगा, तो ये कोई रिजेक्ट करने का आधार नहीं है कि जो एडमिट कार्ड अगर आपके पास, आगे मैं आपको बताऊंगा कि चेक स्लिप में क्या इंपॉर्टेंट है जो आपका रिजेक्ट हो सकता है, जिसके वजह से आप रिजेक्ट हो सकते हो फाइनल मेरिट लिस्ट में। एडमिट कार्ड आपके रिजेक्शन का कारण नहीं बन सकता। उसके बाद आपको यहाँ पर टेंथ का जो भी ओरिजिनल सर्टिफिकेट है वो आपको लेकर के जाना है, या तो मार्कशीट हो सकता है या आप मार्कशीट भी लेकर के जाइएगा, सर्टिफिकेट भी लेकर जाइएगा, क्योंकि दोनों यहाँ पर लिखा गया और एडमिट कार्ड भी लिखा गया। तो एडमिट कार्ड अगर आपके पास है तो अच्छी बात है, नहीं है तो आप इसको छोड़ भी सकते हैं, क्योंकि डेट ऑफ बर्थ मेंशन होता है सर्टिफिकेट में। डेट ऑफ बर्थ के लिए प्रूफ ऑफ एज के लिए टेंथ का सर्टिफिकेट जरूरी होता है। जो भी क्लर्क का पोस्ट और होगा या आप इंटरमीडिएट किए होंगे तो उनका सर्टिफिकेट आप लेकर के जा सकते हैं। लेकिन अगर आप डिप्लोमा होल्डर्स हैं और आप इंटरमीडिएट नहीं किए हैं तो उस केस में आपको इंटरमीडिएट का ज़रूरी नहीं है। आप कोई भी नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट जो है वो भी ऐसे कैंडिडेट को लगेगा जो कहीं पर काम कर रहे हैं ऑलरेडी किसी डिपार्टमेंट में और उस डिपार्टमेंट को छोड़ करके इसमें ज्वाइन करना चाहते हैं, तो उस केस में जिस डिपार्टमेंट में वो काम कर रहे हैं उस डिपार्टमेंट से उसको एनओसी लेकर के LRC में सबमिट करना होता है। तो ये उनके जो जहाँ पर भी आप काम कर रहे हैं उनसे कॉन्टैक्ट कीजिए कि हमको एनओसी लेना है, तो वो लोग आपको वहाँ से दे देंगे। कास्ट सर्टिफिकेट में जो भी आप आते हैं S C S T category से तो उनको कास्ट सर्टिफिकेट चाहिए, जो आते हैं B C E B C category से तो उनको एन सी एल सर्टिफिकेट चाहिए। तो एन सी एल सर्टिफिकेट आप जो भी अपलोड किए होंगे वो आपको लेकर के जाना है, चाहे आप यहाँ पर एस डी ओ, उसके बाद डी एम या सी ओ या आर ओ से आपका बना होना चाहिए, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पर मेंशन है कि आपका करेंट फाइनेंशियल ईयर में होना चाहिए, तो करेंट फाइनेंशियल ईयर होता है एक अप्रैल से लेकर के इकतीस मार्च तक। तो एक अप्रैल से लेकर के इकतीस मार्च के बीच में अगर आपका बना हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं है, चलेगा। लेकिन अगर आपका इस बीच में नहीं बना हुआ है तो आप नया बनवा सकते हैं, जो कि एक से दो दिन तीन दिन में आपका बन जाता है। तो अभी काउंसलिंग भी बहुत लंबा चलने वाले, जिसका भी डेट है, तो आप अपना बनवा सकते हैं नया वाला। जो पुराना अपलोड किए थे वो आपको लेकर के जाना ही है। अगर इस बीच में रेंज में नहीं है तो आप लोग अपना एक नया बनवा सकते हैं, उसको लेकर के जाइएगा। उसके बाद आपको अपना रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट लेकर के जाना है। उसके बाद चार कॉपी आपको पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ का आपको वहाँ पर लेकर के जाना है, जो आप फॉर्म फिल करते टाइम दिए थे।
उसके बाद अगर आप लोग विकलांग कोटा में क्लेम की हो तो वो आपको लेकर के जाना है। ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट में आपको अगर क्लेम की हो तो ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट आपको लेकर के जाना है। और जो ये ओरिजिनल मार्कशीट और पासिंग सर्टिफिकेट जो मैंने आपको बता दी, तो वही सब डॉक्यूमेंट्स आपको चेकलिस्ट में भी मेंशन है। यहाँ पर आप देख सकते हैं original copies and one set of photocopies of the following documents. तो आपको ये सभी डॉक्यूमेंट्स का एक सेट आपको निकाल लेना है, उस पर आपको सेल्फ अटेस्टेड करके लेकर के जाना है। अब यहाँ पर मेंशन है कि any other certificate apart from the above as per requirements of the prospectus of R L R D या D L R S C B T दो हज़ार तेईस। अब उसमें बताया गया ये है कि जो प्रोस्पेक्टस है ये इसमें लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर दिया गया था, तो जो भी इसमें अगर कोई ज़रूरी है तो इसमें से भी आपसे मांगा जा सकता है, जिसमें कि यहाँ पर जो भी मैट्रिक का यहाँ पर टेंथ का सर्टिफिकेट था वो उसमें मेंशन है, जो डिप्लोमा का सर्टिफिकेट या बीटेक का सर्टिफिकेट है वहाँ पर मेंशन है, जाति प्रमाण पत्र चरित्र प्रमाण पत्र उसमें मेंशन नहीं है। तो यही कैरेक्टर सर्टिफिकेट जो है यहाँ पर उसमें मेंशन नहीं है। तो यहाँ पर दिया गया है कि कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपका कहाँ का बना होना चाहिए, तो जिस संस्थान में अंतिम रूप से नामांकित हो उसके प्राचार्य द्वारा आपका बना होना चाहिए। बहुत सारे ऐसे कमेंट आ रहे थे कि क्या पुलिस स्टेशन से ज़रूरी है, तो इसमें साफ साफ मेंशन किया गया है कि जिस कॉलेज में आप अंतिम रूप से पढ़ाई किए हैं उस कॉलेज से आपका बना होना चाहिए, उसके प्राचार्य द्वारा बना होना चाहिए। तो जिस भी कॉलेज में आप अगर डिप्लोमा किए हैं तो आप अपने डिप्लोमा कॉलेज से आप जो आपको मिला होगा, या तो अगर आपको नहीं मिला होगा तो आप वहाँ से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या बनवा सकते हैं। तो ये अगर आपके पास है तो अच्छी बात है, लेकिन अगर आपके पास ये नहीं है तो उस केस में अगर पॉसिबल है बन पाता है तो बना लीजिए, अगर नहीं बन पाता है तो उस केस में आप लोग को वेट करना है। जो भी कैंडिडेट ऐसे हैं जिनका फर्स्ट डे अगर काउंसलिंग होगा तो उन लोग से कॉन्टैक्ट करना है, या आप लोग जो फर्स्ट दिन काउंसलिंग करवाइएगा छब्बीस तारीख को या आपके उनके बाद जब भी इसका काउंसलिंग स्टार्ट होगा तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा, या आप हमें व्हाट्सअप या टेलीग्राम पर ज़रूर से मैसेज कर दीजिएगा कि आपसे जो कैरेक्टर सर्टिफिकेट है मांगा गया है या नहीं मांगा गया। अगर आपका जिस दिन भी फर्स्ट डे अगर किसी का काउंसलिंग होगा तो आप हमें टेलीग्राम पर या व्हाट्सअप ग्रुप या व्हाट्सअप से आपको हमारा नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया गया है उस पर ज़रूर से मैसेज कर दीजिएगा कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स मांगे गए हैं, क्या मेडिकल सर्टिफिकेट भी मांगा गया है या क्या आपका जो कैरेक्टर सर्टिफिकेट है या मांगा गया है। अगर आपके पास नहीं था तो उस केस में क्या बोला उन्होंने, तो एक आइडिया लग जाएगा कि आने वाले जो दिनों में काउंसलिंग होने हैं आने वाले स्टूडेंट्स को, तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा कि आगे की क्या जानकारी। लेकिन मैं आप सभी को सजेस्ट यही करूंगा कि अगर बन पाता है तो आप लोग पहले से बना करके रखिए ताकि बाद में आपको कोई दिक्कत ना हो। उसके बाद यहाँ पर आय प्रमाण पत्र का जिक्र किया गया है, इनकम सर्टिफिकेट का आवश्यकता अनुसार काउंसलिंग के समय प्रस्तुत किया जाना है। तो ये आपका अगर आपके पास है तो अच्छी बात है, नहीं भी है तो कोई दिक्कत नहीं है, इसका उतना ज़रूरी नहीं रहता है। उसके बाद ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट जो ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट है उनको ज़रूरी होता है, ये आपको लेकर के जाना है। वहाँ पर आपको फोटो फोटोग्राफ जो है four four passport size photograph ये आपको लेकर के जाना। उसके बाद ये सभी डॉक्यूमेंट्स के बारे में मैंने आपको बताई। अब आते हैं कि क्या मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट ज़रूरी है, तो इसके लिए यहाँ पर मेंशन किया गया है कि स्वास्थ्य संबंधी योग्यता, जिसमें ये लिखा गया है कि आवेदक को मानसिक एवं शारीरिक रूप से पूर्णतः स्वस्थ होना चाहिए ताकि संबंधित पद या पदों के लिए निर्धारित कर्तव्यों के निर्वहन को सक्षमता के साथ वह पूरा कर सके।
इसके बाद लिखा गया कि इस परीक्षा के आधार पर चयनित उम्मीदवारों का स्वास्थ्य परीक्षण कराया जाएगा और इस परीक्षा के आधार पर पूर्णतः स्वस्थ पाए जाने की स्थिति में ही उन्हें नियुक्ति के योग्य माना जाएगा। तो इसमें लिखा है कि अगर आपका चयन हो जाता है तो उस केस में आपको मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट आपको प्रस्तुत करना होगा, जो कि असैनिक शल्य चिकित्सक यानी कि सिविल सर्जन जो भी है उनसे आपको यहाँ पर बनाना होगा। तो आप अपने नज़दीकी जो भी सदर अस्पताल है या अनुमंडल हॉस्पिटल्स है वहाँ पर जा कर के आप बनवा सकते हैं। वहाँ पर जो सिविल सर्जन है बैठते हैं तो वहाँ पर आपको ये बन जाएगा। और अगर आप कोई प्राइवेट जो भी डॉक्टर्स हैं एमबीबीएस जो किए होंगे तो उनसे आप जा कर के बनवा सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास नहीं है या नहीं बनवा पाते हैं तो आपका इसमें रिजेक्शन के लिए ये नहीं है कि आपका रिजेक्ट कर देगा। ये आपके इसके बाद फाइनल मेरिट लिस्ट निकलेगा। फाइनल मेरिट लिस्ट में जिनका भी नाम होगा तो उनको ज़रूरी होगा, तो उस टाइम भी आप बना करके दे सकते हैं। उसके बाद जहाँ पर आपका योगदान किया जाएगा, तो हमको यही लगता है कि ये जो मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट है जहाँ पर आपका योगदान होगा उस टाइम आपको मांगेगा, उस टाइम आपका लिए आपके लिए ज़रूरी होगा। अभी के लिए ये ज़रूरी नहीं होगा। तो अगर आपके पास आप बनवा सकते हैं तो बना लीजिए आप अपने अच्छे के लिए, कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन अगर आपके पास नहीं भी है, नहीं भी बनवा पाते हैं तो फाइनल रूप से जो सिलेक्ट होंगे हमको लगता है उसी के लिए है कि जो फाइनल रूप से सिलेक्ट होंगे उनको जब योगदान करना होगा जहाँ जिस भी जिला में आपको मिलेगा तो उस टाइम आपको फिर से मांगा जाएगा सारा डॉक्यूमेंट्स, वहाँ पर भी आपका वेरिफिकेशन होगा अलग अलग जिला में, तो उस टाइम आपको वहाँ पर प्रस्तुत करना होगा। अब मैं आपको बताता हूँ कि मेनली रूप से जो काउंसलिंग या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपकी चेक होने वाली है यही चेक पॉइंट्स है, जिसमें कि आपका एज वेरीफाई किया जाएगा कि आपका जो एज है जो आप एप्लीकेशन फॉर्म में डाले हो और आप जो आपका जो डेट ऑफ बर्थ है टेंथ के सर्टिफिकेट में वो सही है कि नहीं है, आप इसके लिए एलिजिबल हैं कि नहीं है। उसके बाद आपका एजुकेशनल सर्टिफिकेट है ये सही है कि नहीं। अगर ये सभी में कुछ दिक्कत होता है तो एक रिजेक्शन का कारण बनता है, ऐसे नहीं। रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट आप बिहार के रेसिडेंस यानी कि निवासी होने का क्लेम किए हो और आपके पास रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट नहीं है तो उस केस में आपको अनरिजर्व कैटेगरी में डाल दिया जाएगा। अगर आप किसी कैटेगरी में क्लेम किए हो कि हम इस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, बिहार से बिलोंग करते हैं और आपके पास वो सर्टिफिकेट नहीं होगा तो उस केस में आपको यूआर कैटेगरी में डाल दिया जाएगा। सीधा सीधा लिखा है इस पीडीएफ में। उसके बाद आपका आइडेंटिटी वेरिफिकेशन किया जाएगा कि जो भी कैंडिडेट आप एग्जाम्स देने गए थे वही कैंडिडेट है कि नहीं, तो इसके आधार पर आपका आपका रिजेक्शन या सिलेक्शन हो सकता है। जो यहाँ पर आपका एडमिट कार्ड है ये नहीं है तो इसके आधार पर आपका रिजेक्शन का कोई कारण नहीं बनता। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं एलिजिबिलिटी फॉर रिजर्व सीट, तो रिजर्व सीट के लिए एस सी एस टी कैटेगरी, उसके बाद यहाँ पर आपका बी सी बी सी का ये सभी चेक किया जाएगा। यहाँ पर कोई अगर नोट सबमिटेड लिखा जाएगा जिनमें तो उनका यूआर कैटेगरी में ऑटोमेटिकली रिजल्ट बने। उसके बाद है यहाँ पर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, जिस पोस्ट में एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है और उनके पास अगर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं होगा तो उसको दिक्कत होगा। उसके बाद यहाँ पर नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, अगर कोई कहाँ कहीं पर काम कर रहे हैं और उसके पास नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट यहाँ पर नहीं होगा या डज not satisfy, अगर उनको सेटिस्फाई नहीं होगा तो उस केस में उनको दिक्कत होगा। तो ये सब चीज़ जो था टोटल मेनली सेवन यहाँ पर पॉइंट्स है जो आपका रिजेक्शन का कारण बन सकता है। इनके अलावा अगर कोई दिक्कत है आपको तो उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी, वो आप एक एप्लीकेशन आप लिख लीजिएगा जो भी आपको प्रॉब्लम्स है। तो अगर वहाँ पर मांगा जाएगा तो आप अपना एप्लीकेशन वहाँ पर सबमिट कर दीजिएगा, अगर नहीं मांगा जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। इसके अलावा कोई चीज़ में आपका रिजेक्शन का कारण नहीं बन सकता है। तो I hope आप इसको समझे होंगे। बहुत सारे जो डाउट्स होंगे आपके आपके क्लियर हो गए होंगे। फिर भी अगर आपके कोई डाउट्स रह जाते हैं तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ताकि आने वाले वीडियोज़ में आपको क्लियर कर सकूं। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो जरूर से एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो उन लोग से रिक्वेस्ट है आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देख करके आप चले जाते हैं, चैनल को सब्सक्राइब किया कीजिए ताकि हमें भी मोटिवेशन मिलते रहे और आने वाले जो भी अपडेट आती रहेंगी मैं आपको ज़रूर से बताऊँगा। और हमारे टेलीग्राम चैनल, व्हाट्सअप ग्रुप और व्हाट्सअप चैनल से ज्वाइन होकर करिए, वहाँ पर भी आपको सभी लेटेस्ट अपडेट मिलती रहेगी।